ओके welcome आज के इस बहुत ही छोटे से लेक्चर में मैं आपको एक बहुत ही ब्रीफ इंट्रो देने वाला हूँ Combinational circuits पे। आपके सिलेबस में वैसे तो बहुत सारे Combinational सर्किट हैं, लेकिन आज हम दो बड़े ही बेसिक से Combinational सर्किट करेंगे, Half adders and full adder. तो ये लेक्चर जो है ये ज़्यादा बड़ा भी नहीं होगा, मुझे लगता है शायद पाँच या दस मिनट से बड़ा नहीं होने वाला है। तो एक बड़ा ही छोटा सा और क्विक आपके लिए मैंने लेक्चर बनाया है। तो शुरुआत मैं करूँगा Combinational सर्किट से। तो Combinational सर्किट क्या होते हैं? Combinational सर्किट आपके पास ये सर्किट्स होते हैं जो बेसिकली लॉजिक गेट से मिलकर बने होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट लॉजिक गेट से मिलके। और लॉजिक गेट्स जो हैं हम जानते हैं कि ये बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं किसी भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट के। आउटपुट जो है इन Combinational circuits के डिपेंड करता है कि आपने कौन कौन से लॉजिक गेट्स यूज़ किए हैं और उनमें कौन सी इनपुट वैल्यू जो है करंटली दी जा रही है। जनरली ये जो सर्किट्स हैं ये किसी भी प्रकार की मेमोरी या स्टोरेज को यूटिलाइज़ नहीं करते हैं। तो बड़े ही सिंपल से आपके पास सर्किट्स आएंगे और हम देखेंगे कि हम इसको कैसे हम यूटिलाइज़ करते हैं बड़ी ही छोटी छोटी बेसिक यूनिट्स बनाने में। तो शुरुआत करेंगे Half adder से। Half adder बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्किट है, तो ये बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में। तो Half adder सर्किट क्या है? ये Combinational सर्किट है जो बेसिकली दो बिट्स को ऐड कर सकता है। तो ये एक ऐसा सर्किट होगा जो जिसको आप दो बिट्स दोगे तो ये आपको एक रिजल्ट देगा उन दोनों को ऐड करके, और एक कैरी देगा अगर कोई एक कैरी जो है वो बनता है। तो बेसिकली ये क्या करने वाला है, ये दो बिट्स को ऐड करने वाला। तो दो बिट्स यानी कि ज़ीरो प्लस ज़ीरो को ये ज़ीरो देगा, ज़ीरो प्लस वन को ये वन देगा, वन प्लस ज़ीरो को ये वन देगा और वन प्लस वन को ये वन ज़ीरो देगा। तो आप सोच सकते थे कि सर ये आधा काम तो हमारे और सर्किट ने कर ही दिया था, बस लास्ट रह गया था, अदरवाइज़ ये सारा काम एक और सर्किट कर देता। लेकिन चलो अलग बात है। अब हम देखेंगे कि हम इस लॉजिक को कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं डिजिटल सर्किट्स में। तो अगर मैं इस दो बिट की जो एडिशन है इसका मैं ट्रूथ टेबल बनाऊं तो ट्रूथ टेबल से काफ़ी चीज़ें जो है क्लियर हो जाएगी। तो हमें दो बिट्स को ऐड करना है, मान लेते हैं कि वो दो बिट्स ए और बी हैं, तो ये ए और बी है और हम चाहते हैं कि इन दोनों का एडिशन हो, तो यानी एक सम आ जाएगा हमारे पास, और अगर उन दोनों के सम के बाद कोई कैरी आता है तो वो कैरी में हम लिख देंगे। तो मैं इसका एक पूरा टेबल बना देता हूँ। तो आप देख सकते हो कि हमारे पास सिर्फ चार ही कॉम्बिनेशन होंगे, zero and zero, zero and one, one and zero and one and one. तो आप देखते जाओ कि अगर मैं ज़ीरो और ज़ीरो को सम करूँ तो सम ज़ीरो आता है, कैरी कुछ भी नहीं आता है। ज़ीरो वन का सम वन होता है, कैरी जो है कुछ नहीं होता है। वन और ज़ीरो का सम वन होता है, कैरी कुछ नहीं होता है। और वन और वन का जो सम है ज़ीरो होता है और वन जो है आपके पास कैरी होता है।
तो ये आपके पास ट्रूथ टेबल है। अगर आप इस ट्रूथ टेबल को ध्यान से देखोगे तो आपको बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ पता लगेगी। सबसे पहली चीज़ आपको पता लगेगी कि जो कैरी है, अगर आप इसकी आउटपुट देखोगे तो आपको एक बड़े ही इंपॉर्टेंट फीचर पता लगेगी। इन दोनों इनपुट्स का और इस आउटपुट का आपस में एक रिलेशन है। अगर आप इसको ध्यान से देख सको तो, तो आपको पता लगेगा एक्चुअली में कैरी जो है इन दोनों इनपुट्स का एंड है। तो आप देख सकते हो ज़ीरो और ज़ीरो ज़ीरो, ज़ीरो और वन ज़ीरो, वन और ज़ीरो ज़ीरो एंड वन और वन वन। तो कहने का मतलब ये है जो ये एक पोर्शन है ये हमें कैसे मिल सकता है, very simply by using and gate. और अगर आप इस पोर्शन को देखोगे तो ये भी आपको बहुत ही जाना पहचाना सा लगेगा। ये जो सम वाला पोर्शन है, सम वाला पोर्शन आपके पास जो है ये बेसिकली क्या है, ये आपके पास एक एक्सक्लूसिव और गेट है। तो अब ये जो सम है ये एक्सक्लूसिव और है और ये जो कैरी है ये एंड ऑपरेटर है। तो इन दोनों को देख के हम एक सर्किट बना सकते हैं जो सर्किट जो है दो बिट्स को ऐड कर सकता है। तो इस तरीके से ए और बी आप देखोगे सम करने के लिए मैंने एक्सक्लूसिव और यूज़ किया है और वही जो इनपुट्स हैं वो मैंने एंड में डाली है जिससे आपको कैरी मिल जाएगा। तो ये वो टेबल था जो मैंने अभी आपको दिखाया था और ये उसके कॉरस्पॉन्डिंग सर्किट्स है। तो ये एक सिंपल सा सर्किट है जिस सर्किट से आप क्या कर सकते हो, आप बेसिकली दो बिट्स को ऐड कर सकते हो। आप चाहो तो हम इस पूरे पूरे सर्किट को एक बॉक्स में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं लाइक this, और उस बॉक्स में दो इनपुट बना सकते हैं ए और बी और उसकी दो आउटपुट बना सकते हैं सम और कैरी। तो ये भी एक मेथड होता है, अगर आप बॉक्स से रिप्रेजेंट करना चाहते हो तो वहाँ पे आप इस तरीके से Half adder लिख के, Half adder एच ए लिख के आप इस पूरे पूरे सर्किट को ऐसे भी लिख सकते हो। तो ये वो बहुत ही सिंपल सा सर्किट है जो आपके दो बिट्स को ऐड करता है। फिर हमारे पास दूसरा सर्किट है Full Adder. तो Full Adder क्या करता है, ये कॉम्बिनेशन सर्किट है जो कि तीन इनपुट एक्सेप्ट करेगा। पिछला जो सर्किट है वो सिर्फ दो इनपुट करता था, ये तीन इनपुट एक्सेप्ट करेगा और ये अगेन ऐड करेगा इन तीनों को और एक सम और कैरी जो है प्रोड्यूस करेगा। तो बेसिकली हम करना क्या चाहते हैं, हम तीन बिट्स को ऐड करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि उसका एक सम और एक उसका कैरी मिल जाए। तो अगर अगर आप इसका एक ट्रूथ टेबल बना सको तो शायद आपको चीज़ें थोड़ा सा क्लियरली विजिबल हो जाएंगी। तो ये मैंने ट्रूथ टेबल बना दिया है यहाँ पे। तो इस ट्रूथ टेबल में आप देखोगे कि ये जो इतना आधा पोर्शन था ये तो लगभग वही था जो मैंने Half adder से लिया है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि इसमें तीसरी इनपुट है, तीसरी इनपुट की पहली चार इनपुट ज़ीरो ज़ीरो है और उसके बाद में चार इनपुट वन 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 है। ये वाला पूरा टेबल मैं नीचे कॉपी किया हुआ है। तो अब मुझे करना क्या है, अगर आ, मुझे ये सम है उसके कॉरस्पॉन्डिंग और ये उसके कॉरस्पॉन्डिंग कैरीज हैं, तो अगर अगर आपको यहाँ से ऑब्वियस नहीं है तो मैं आपको एक चीज़ बहुत क्लियरली समझा देता हूँ। हम एक थ्री बिट का एडिशन सर्किट बना सकते हैं by using two half adders. तो अगर हम दो Half adder को यूज़ करें तो हम उससे एक Full Adder बना सकते हैं। तो वो कैसे होता है, वो इस तरीके से होता है। तो हम दो Half adder यूज़ करते हैं। पहले एडर को हम यूटिलाइज़ करते हैं ए और बी को ऐड करने के लिए, और जो भी रिज़ल्ट आता है यहाँ पे उस रिज़ल्ट को हम तीसरी इनपुट के साथ ऐड कर देते हैं। तो जो भी फाइनल आपका सम आएगा वो यहाँ सम आ जाता है। उसके बाद ये वाला जो कैरी है जो फर्स्ट इनपुट से आया है और ये जो दूसरा कैरी है ये डिसाइड करता है कि हमारे पास फाइनली कोई कैरी होगा या नहीं होगा। अगर यहाँ पे कोई कैरी नहीं आ रहे हैं तो यहाँ पे भी कोई कैरी नहीं होगा, अगर यहाँ पे कोई कैरी आ रहे हैं तो यहाँ पे कुछ कैरी होगा। तो बेसिकली इस तरीके से जब आप दो Half adder को यूटिलाइज़ करते हो तो आप एक Full Adder बना सकते हो। तो इस तरीके से आप देखोगे अगर आपने कॉम्बिनेशन सर्किट बनाना हो, ये पोर्शन एक Half adder है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैंने किया क्या है कि इसकी जो भी आउटपुट है वो एक दूसरे Half adder में डाल दी है और फिर उस कैरी को दूसरे Half adder में मैंने इंट्रोड्यूस किया है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि हमें सम और उसका कैरी मिल जाता है। अगर हम चाहें तो इसी तरह से जैसे पिछले Half adder के था Full Adder को भी हम एक रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिसके अंदर तीन इनपुट्स होंगी और दो आउटपुट होंगी। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा सर्किट है और ये सर्किट हम बहुत जगह यूज़ करते हैं। जैसे आप देखोगे यहाँ रजिस्टर्स को ऐड करने में हम यूज़ करते हैं, तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट सर्किट है और एग्ज़ाम में भी आपसे पूछा जाता है शॉर्ट क्वेश्चंस में। तो ये एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था Half adder और Full Adder सर्किट का। अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो काइंडली इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे बता दें या फिर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में आप इसको मुझसे पूछ सकते हैं। तो हमने आज बेसिकली क्या सीखा, हमने सीखा कि Half adder क्या करता है। Half adder दो बिट्स को ऐड करता है, एक सम और एक कैरी प्रोड्यूस करने के लिए, और एक Full Adder क्या करता है, ये तीन बिट्स को ऐड करता है, एक सम और एक कैरी को प्रोड्यूस करने के लिए। I hope इस ये चीज़ आपको क्लियर होगी होगी। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको नेक्स्ट जो कॉम्बिनेशन circuits है वो बताऊंगा।